हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं आलू गोभी। यहाँ पे हम 200 ग्राम गोभी लिए हैं और 200 ग्राम आलू जो हमने कट करके रखा है। गोभी में कीड़े होते में कीड़े होते हैं, इसलिए गोभी को हम गर्म पानी में उबालेंगे ताकि कीड़ा निकल जाए और अच्छे से छान लेंगे। यहाँ हम कढ़ाई में तेल डाल दिए हैं और आलू गोभी सबसे पहले हम फ्राई करेंगे। हम मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे और इसे बीच बीच में चलाते जाएँगे। इसको हम ढक के बीच बीच में हम चलाते जाएँगे। गोभी को अच्छे से हम फ्राई करेंगे ताकि आलू गोभी अच्छे से पक जाए और फ्राई भी हो जाए। आप देख सकते हैं गोभी आलू अच्छे से फ्राई हो गया है, इसे हम निकाल लेंगे। उसी कढ़ाई में हम तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे और एक चम्मच जीरा जीरा को हम चटकने देंगे। यहाँ पे हम दो मीडियम साइज़ का प्याज कट करके रखे हैं, वो डालेंगे। मीडियम फ्लेम पे ही हम भुनेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। अब यहाँ पे हम कुटा हुआ अदरक डाल रहे हैं, चाहे तो आप पेस्ट भी डाल सकते हैं और अच्छे से मिक्स कर देंगे। यहाँ मेरा प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ हम कश्मीरी मिर्च ले रहे हैं इसलिए ज़्यादा ले रहे हैं, तीखा नहीं होता है। यहाँ पे हम दो चम्मच धनिया पाउडर लिए हैं और अच्छे से मिक्स करेंगे। इन सभी मसाले को हम लो फ्लेम पे ही भूनेंगे। मसाला जले नहीं, इसलिए हम थोड़ा सा पानी डाल के और अच्छे से मिला लेंगे और ढक देंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से पक जाए। यहाँ हम पैन का कवर हटाते हैं, देखते हैं मसाला पका या नहीं। हमारा मसाला अच्छे से पक चुका है। अब इसमें हम एक चम्मच भुना हुआ बेसन डाल रहे हैं, चाहे तो आप सत्तू भी डाल सकते हैं। इससे क्या होगा ना, ग्रेवी का रिचनेस बढ़ जाता है। सभी मसालों को एक दो मिनट के लिए भुनेंगे।
अब यहाँ पे हम टमाटर प्यूरी डाल रहे हैं, चाहे तो आप टमाटर कट करके भी डाल सकते हैं।
तो मीडियम साइज़ का हम टमाटर लिए हैं।
और अच्छे से
मीडियम फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए और भून लेंगे। अब यहाँ पे हम Kasturi methi ले रहे हैं, क्रश करके हम डालेंगे। ये ऑप्शनल है, आपके पास हो तो आप डालें, वरना स्किप भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं मसाला से तेल बाहर आने लगा है। जब तक मसाला अच्छे से नहीं फ्राई होगा ना, तब तक सब्जी में टेस्ट नहीं आएगा। अब देख सकते हैं मसाला से तेल बाहर आ चुका है। अब हम एक से डेढ़ कप पानी डाल देंगे। जितना आप ग्रेवी थिक रखना चाहते हैं आप उसी के अनुसार आप पानी डालें। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और एक चम्मच Garam Masala. अच्छे से मिक्स कर दूंगी।
मीडियम फ्लेम पे गैस को कर दूंगी।
यहाँ हम अब पैन को कवर कर देंगे, एक उबाल आने देंगे। पैन का कवर हटाते एक उबाल आ चुका है। अब इसमें हम फ्राई किया हुआ गोभी आलू डाल देंगे। और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद पैन को फिर से वापस से कवर कर देंगे और मीडियम फ्लेम पे एक दो मिनट के लिए और पकाएंगे। यहाँ मैं फिर से कवर को हटाती हूँ, आप देख सकते हैं। बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालेंगे और अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद मैं फिर से आधे मिनट के लिए और पकाऊंगी मीडियम फ्लेम पे ही। यहाँ पे हमारा गोभी आलू बन के रेडी हो गया है। गैस को बंद कर दूंगी और सर्व करूंगी। हलवाई जैसा गोभी आलू बन के रेडी हो गया है फ्रेंड्स। अगर अच्छा लगा हो फ्रेंड्स लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए ताकि हम आपके लिए नए नए इस तरह से वीडियो लाती रहूँ। तब तक के लिए।